तो गाइज आपने बिल्कुल सही सुना, मार्केड में आ गया एक न्यू वाइरस जो कि आपके स्मार्टफोन पे टैक करता है और यह वाइरस काफी ज़या खतरनाख है क्योंकि यह आपके पैसे तक चुरा सकता है यह जो वाइरस है इसका नाम है एसको बार और आज किस वीडियो में आप लोगो कुछ ऐसी गलतियों के बारे हम बताऊंगा जो कि आप अंजाने में करते हो और आपको नहीं करनी चाहिए अगर आप continuously इन गलतियों के दोहराते रहोगे तो आपका smartphone वगरा hack हो सकता है आपके पैसे वगरा चूरी हो सकता है तो बस आपको क्या करना है कि इस वीडियो का end तक का जूर से देखना है तो चलो फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं तो गाइज इस तरह का वाइरस तो काफे सारे आते रहते हैं बड़ यह ऐसा पहला वारे से 2022 का जो इस तरह के गलत काम करते हो पकड़ा गया है यह जो है आपके बैंकिंग इन्फोर्मेशन को कलेक्ट करता है आपने फोन में यूपिया वगरा रखा होगा काफे सारे अप्लिकेशन पर एटियम फोन पर वगरा तब आप उसमें ट्रांसफर वगरा करते हो पैसा वगरा यूपिया पिन डालते हो तो इस सब चीज़ों क आपको लग रहा हो कि एंटिवाइरस से इस रुक्षित रखेगा आपके फोन को बट हो सकता है वह ऐसा ना हो तो गाइस आप लोग को पता है कि यहाँ पर में प्रॉब्लम क्या है मैं बताता हूँ आप यह जो गलत गलत वेबसाइट सर्फ करते हो ना फ्री सॉफ्वेर ड कर देता है तो इन सब चीजों से थोड़ा दूर रहने का कोशिश करो आइनो कि थोड़ा सा मुस्किल है बट यहाँ पर आपको अपने सेफ्टे भी ध्यान में रखना होगा तो अभी मैं आप लोग को एक मूवी डाउनलोड करना चाहते हो फ्री में तो क्या करोगे गूग पर इस एपलिगीशन होगी जो आपको आपको ओटमेटिक लिहाँ पर डाउनलोड हो जाएंगे आपको लगेगा वह इस एपलिगेशन तो फ्री मूवी डाउनलोड नाप उस प्पढादिश्टी निक्ता करोग तो इक्लिक सेफिक करोंगे शीन अपको में लेगा और तो इस तरह से आप करोगे तो आपको हमेशा problem ही होगा तो guys यहाँ पे कुछ चीजे हैं जो आपको ध्यान में रखनी है ताकि आप safe रह सको सबसे पहले तो जो चीजे मैंने आप लोग को अभी बताई उसको ध्यान में रखना उसके बाद आपको किसी third party website से कोई भी third party application को install नहीं करना है Google Play Store से हमेशा install करना है उसके बाद यहाँ पे कुछ fake आपको WhatsApp links देखने को मिल जाती है कि जी होगा रिचार्ज मिल रहा है फ्री में तो यह तो फलाना तो उन चीजों को आप बिल्कुल भी है आप पे click मत करना वैसे links पे वो अचली fraud होती है उसके बाद अगर आपको कोई ऐसा बंदा email भेजता है जिसको आप नहीं जानते हो उसमें कोई attachment वगरा है कोई link वगरा है तो उस पर click मत करना उससे भी आप फस सकते हो आपका system hack हो सकता है आपके virus हा सकते है काफ़ी सारे एंसे काफ़ी से लोगों ने face करी है तो guys मैंने आप लोग को बता दिया कि आप लोग कौनसे चीज़े करनी है और कौनसे चीज़े नहीं करनी है अब safe रहना आया तो इस वीडियो के एक लाइक जरूर से कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना मैं मुन तब से नेक्स वीडियो में तब तक जय हिंद वंदे मातरम